अब एक नियुक्त ब्लोग्स एंड रहे चलूर कणड़ी को निचे में शूद के दूदूर पी रहा है और हम अभी आप लोगों को दिखाते हैं एक चीज जो बनाए हुए है तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं क्या बनाए है बन दो चलूर को फ्रीज बन करना ज्यादा अच्छा लगता है तो देशकते हैं हम बनाए है तीन ग्लास में दो ग्लास एक कटोड़े में और इधर आप देख सकते हैं तो ठीक है नहीं तो हम बता दे रहे हैं कि यह है टेरी मिल्क चोकलेट जो कि हम इसको मॉल्ट कर रहे हैं इसको इसको अइस क्रीम के उपर छोक को यहीं लगांगे उपर पर आफ़र आस क्रीम बना है कि अपटा लोग को पता मेहों यह कि उतना अच्छा जंप के रेडी होगे देख सकते हम दिनक कसके कर रहे हैं आप एसे विचाकू से भी देख सकते हैं कि टाइट हो चुका है और यह पता नहीं हुआ है कि नहीं है तो देख सकता है फ्रेंट हमारा चोकलेट क्रीम उपर से बनके रेडी हो गया है अब उसको निकाल लेते हैं पहले तो फ्रेंड़ इस को निकाल लिए थे पहले भी देख सकते हैं और थोरा-थोरा खावी लिये थे और अब इसके उपर क्रीम देंगे देख सकते हैं हमारा चॉकलेट क्रीम रेडी हो रहा है क्या गिरा दिया कि यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है इस दुसरा भी हम निकाल लिये हैं बहुत इसली निकल भी जाता है और दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है खाने में और भी अच्छा लगेगा तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हम तीनों रेडी कर लिए हैं चोकलेट थोड़ा कम लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं आप हम कहां से खर देंगे कोई है भी नहीं लाने वाला तो अभी हो गया अब साथ है राते ही सबको फिर्ज में तो अचरश कर देंगे फिर से Counseling कै'D कर दो एक है सकते हैं फ्रेंड्स हम उपर से खाग लिए हैं थोरा-ठार और देखी इतना इजली निकल चुका है बेना कोई ठोके पीटे तो हम पहली बार बनाए हैं अच्छा लगारे खाणे में देख्रें भले ही थोड़ा भद्दा दीख रहा है लेकिन खाने में अच्छा लगता है आप एक बार ट्राइब जरूर करके देखिए कि तीन चार साथ सब खा गया एक ही बचा हुआ है जो भी हम खा रहें